द्रविड ने भारत को बताया वर्ल्ड कप का दावेदार बोले सही समय पर सरुष्रेश्ट प्रदशन करेंगे टीम इंडिया के पूर्व कप्तान राहूल द्रवेड को यकीन है कि विराट कोहली की कप्तानी में टीम अगले कुछ महीने में सरोश्रेष्ट प्रदशन करके विश्व कप में प्रबल दावेदार के रूप में जाएगी भारत ने दक्षन अफ्रिका, आस्ट्रेलिया और नियूजीलेंड के खिलाफ विदेशी सरजमी पर तीन वन अडे सीरीज जीती हैं लिहाजगा उसे तीस माई से शुरू हो रहे विश्व कप में सबसे प्रबल दावेदारों में गिना जा रहा है द्रवेड ने कहा, मुझे लगता है कि भारत ये टीम इस समय बेहतरीन क्रिकेट खेल रही है और खिताब के प्रबल दावेदार के रूप में जाएगी उमीद है कि अगले कुछ महीने में हम सर्वश्वेष्ट प्रदर्शन करेंगे इंगलेंड में 1999 विश्व कप में सर्वाधिक 461 रन बनाने वाले द्रविड का मानना है कि उस विश्व कप से इसकी तुलना नहीं होनी चाहिए उन्होंने कहा, इंगलेंड में विकेट सब 8 होंगे और इस विश्व कप में काफी रन बनेंगे हम जब एटीम लेकर इंगलेंड गये थे तो नियमित और पर तीन्स और अन बनते थे